नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुक करेंगे बॉलीवुड से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों की ओर। सिंगर और एक्टर Yo Yo Honey Singh की पत्नी शालिनी तलवार ने कोर्ट का दरवाजा खटखटा दिया है। दरअसल उन्होंने सिंगर पर the protection of women for domestic violence के एक्ट के तहत याचिका दायर की है। दिल्ली के तीस हजारी कोर्ट में याचिका दाखिल की गई। ये याचिका तीस हजारी कोर्ट की मजिस्ट्रेट तानिया सिंह के सामने पेश की गई है। बता दें कि वकील संदीप कपूर, अपूर्वा पांडे और जीजी कश्यप ने शालिनी तलवार की ओर से याचिका मजिस्ट्रेट के सामने रखी। कोर्ट ने हनी सिंह के खिलाफ एक नोटिस भी जारी किया है, जिसमें उन्होंने सिंगर से 28 अगस्त से पहले रिप्लाई फाइल करने की बात लिखी है। बताते चलें कि दोनों ही ज्वाइंट प्रॉपर्टी के बेचने और स्त्री धन से छेड़छाड़ न करने पर भी हनी सिंह पर रोक लगाई गई है। शालिनी तलवार के फेवर में ही ऑर्डर पास कर दिया गया है। अब मुंबई पुलिस ने एजुकेशनल ऐप बायजू के फाउंडर रविंद्रन के खिलाफ आपराधिक धाराओं में केस दर्ज कर दिया है। रविंद्रन के खिलाफ यूपीएससी पाठ्यक्रम में गलत जानकारी देने का आरोप लगा है। रविंद्र के खिलाफ आरे कॉलोनी पुलिस स्टेशन में आपराधिक साजिश के लिए आईपीसी की धारा 120 बी और IT act की धारा उनहत्तर ए के तहत केस दर्ज किया गया है। एफआईआर में कंपनी के मालिक रविंद्रन का नाम भी शामिल है। और बता दें कि आरे कॉलोनी पुलिस स्टेशन के मुताबिक ये एफआईआर एक साइंस फर्म की शिकायत पर दर्ज की गई है। बैजू पर यह आरोप लगा है कि उसने यूपीएससी पाठ्यक्रम में कहा था कि केंद्रीय जांच एजेंसी सीबीआई यूएनटीओसी की एक नोडल एजेंसी है, जबकि सीबीआई ने लिखित में साफ किया है कि वो यूएनटीओसी की नोडल एजेंसी नहीं है। इसी बीच अब जल्द ही कपिल शर्मा शो फैंस को भरपूर मनोरंजन करने के लिए एक बार फिर से स्क्रीन पर नजर आएगा। अब एक एक कर शो से जुड़ी जानकारियां भी सामने आने लगी हैं और प्रोमो वीडियोस भी जारी किए जा रहे हैं। जल्द से जल्द आपको बता दें कि कपिल शर्मा फैंस का भरपूर मनोरंजन करते नजर आएंगे। अब एक एक कर शो से जुड़ी जानकारियां सामने आ रही हैं और प्रोमो वीडियोस भी जारी कर दिए गए हैं। बताते चलें कि द कपिल शर्मा एक बार फिर से छोटे पर्दे पर दस्तक देने जा रहे हैं। शो ऑफ फैंस के लिए एंटरटेनमेंट की गारंटी बनने जा रहा है। बता दें कि नए सीजन की मांग फैंस लगातार कर रहे थे और अब उनका इंतजार खत्म हो रहा है। जल्द ही कपिल शर्मा शो फैंस का भरपूर मनोरंजन करते नजर आएगा। और साथ ही आपको बता दें कि ताजा मामला सामने आया है जहां कपिल शर्मा शो के वीडियोस अब जारी किए जाने लगे हैं और रिपोर्ट्स की माने तो द कपिल शर्मा शो के पहले सीजन के गेस्ट बॉलीवुड सुपरस्टार अक्षय कुमार होंगे।
बताते चलें कि जल्द ही अब कपिल शर्मा का शो एक बार फिर से टेलीविजन स्क्रीन पर दस्तक दे सकता है। बता दें कि हाल ही में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए महाराष्ट्र में कई शो ऐसे थे जिनकी शूटिंग पर रोक लगा दी गई थी और सुरक्षा के लिहाज से कपिल शर्मा का शो भी बंद कर दिया गया था, जो कि कुछ समय से ऑफर हो गया था। लेकिन एक बार फिर से अब फिल्म की शूटिंग शुरू की जाएगी और ये अनुमान लगाए जा रहे हैं कि अक्षय कुमार कपिल शर्मा शो के पहले गेस्ट बन सकते हैं। अब बिग बॉस 14 में तूफानी सीनियर्स गौहर खान और हिना खान एक फ्लाइट में फैंस को रियूनियन करते हुए नजर आए हैं। दरअसल वो अपनी फ्लाइट में एक दूसरे से टकरा गए। गौहर ने एक रियूनियन का वीडियो भी इंस्टाग्राम स्टोरी पर शेयर किया। इस वीडियो में गौहर सफेद मास्क पहने हुए नजर आ रही हैं और वीडियो में वो कह रही हैं कि हर कोई ट्रीट के लिए तैयार है, देखो मैं किससे मिली। और इसके बाद हिना खान फ्रेम में नजर आती हैं और दोनों गले लगती हैं। दोनों ने ही बिग बॉस 14 में सिद्धार्थ शुक्ला के साथ तूफानी सीनियर्स के रूप में एंट्री की थी और तब से उनमें काफी अच्छी दोस्ती भी हो गई है।